Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ शुद्ध शहद कैसे निकाला जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। शहद निकालने से फ्रेंड्स पहले हमने ये पहनना है, इसे बिबेल बोला जाता है।
बिबेल।
अदरवाइज़ क्या होगा कि मधुमक्खी मुझे काट लेगी, इसलिए मुझे बचाव के लिए इसे पहनना है, राइट। तो चलिए चलते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो हमें जानकारी देंगे वो मेरे फादर हैं, जिन्होंने हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में 40 इयर्स काम किया है as a senior research assistant के पद पर उत्तराखंड में, और अब वो मधुमक्खी पालन का काम घर से ही करते हैं। तो चलिए अब बाकी की जानकारी अब हम उन्हीं से लेंगे। फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं ये बॉक्स है, ये मधुमक्खियों का घर है।
ये ऊपर वाला हनी चैम्बर है और ये ब्रूड चैम्बर है। यहाँ से हम शहद नहीं निकालेंगे, यहाँ से शहद निकालेंगे।
ओके
हनी चैम्बर में केवल हनी हनी होता है, ठीक है, बी हाइव जिसे बोलते हैं।
ओके ओके,
ये हमने हटाया, ये इनर कवर हमने हटाया, इसे आगे रख दिया।
oh my god, ओके
ये हनी भी है, इंडियन भी है, एपिसिंडा इंडिका सेराना।
ओके
हनी बन गया है, तैयार हो गया है।
ओके
अब हम इनको एक एक करके फ्रेमों को खाली कर लेंगे, मधुमक्खी इसी में झाड़ देंगे एक एक करके। ये देखिए, ये देखिए
ओके, ये शहद है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये शहद है, दिख रहा होगा ये शाइन जो मार रहा है वो शहद है। तो इसमें जो रानी मक्खी है वो यहीं होगी अभी।
ना, नीचे ब्रूड चैम्बर में होगी।
ओके, तो रानी मक्खी का क्या रोल होता है?
रानी मक्खी पूरी माँ है परिवार की, अंडे देने का काम उसी का है, उसी से इनकी पैदावार बढ़ती है मधुमक्खियों की।
ओके ओके
बक्से में जितनी ज़्यादा मधुमक्खियाँ होंगी उतना ज़्यादा हनी हमें मिलेगा।
ओके, अगर इन केस रानी मधुमक्खी यहाँ पे नहीं होगी, सपोज चले जाती है, तो क्या करेंगी मधुमक्खियाँ, काम करेंगी अपना?
तो फिर हाँ, काम करेंगी, काम करेंगी, लेकिन वो नई रानी तैयार कर लेती हैं रानी के दिए हुए पुराने अंडे से ही।
जी ओके।
रानी का दिया हुआ अंडा होना चाहिए किसी भी एक छत्ते में, तो उससे वो नई रानी तैयार कर लेते हैं। 15-16 दिन में रानी बाहर निकल जाती है और फिर 10-11 दिन में उसका मीटिंग हो जाता है। मीटिंग होने के बाद फिर वो अंडा देना प्रारंभ कर देती है, दोबारा से जनरेशन शुरू हो जाती है इनकी।
ये देखिए गाइस, ये देखिए इन सब के अंदर शहद है, मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए।
ये देखिए, ये देखो, ये बीच में काले वाले ये नर मौन हैं, ये वाले जिनको मैं रख रहा हूँ हाथ, इनमें डंक नहीं होता।
ओके, जो मेल मक्खी होती है उसमें डंक नहीं होता है, फीमेल पे डंक होता है।
वर्कर बीज जो हैं, जो कवेरी मौन है, जो काम करने वाली हैं, उनमें डंक होता है। टोटल वर्क उन्होंने करना है।
ओके
ये फूल से मीठा मकरंद लाती हैं, मीठा रस जिसको हम बोलते हैं, मौन पालन की भाषा में उसे हम मकरंद बोलते हैं।
ओके
मकरंद को इकट्ठा करके शहद बनाती हैं
ओके।
और शहद अमृत तुल्य होता है। ये इसकी पूजा भी की जाती है, हमारे धार्मिक ग्रंथों में इसका उल्लेख है। और आयुर्वेदिक दवाइयाँ जितनी भी हैं वो सब शहद के साथ खाने में ही ज़्यादा लाभदायक होता है। शहद बच्चों को आप वैसे भी खिला सकते हैं। आजकल आप नींबू के साथ शरबत बना के इसका शरबत पी सकते हैं। और ठंडे, इसकी तासीर ठंडी होती है नींबू पानी के साथ। और जाड़ों में हम लेंगे तो इसकी तासीर गर्म होती है।
अगर आपको फ्रेंड्स मधुमक्खियाँ पालनी है तो इस तरह के बॉक्सेस में हमें उन्हें पालना होता है और आसपास
इससे पहले ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी।
ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। इसकी प्रॉपर ट्रेनिंग होती है, ऐसे ही नहीं पाला जाता है। बहुत इनके साथ मेहनत मशक्क़त की जाती है और इनको ऐसी जगह रखा जाता है जहां आसपास फूल हों, पौधे हों, पेड़ हों।
ये यहाँ से 2 किलोमीटर तक रेंज कवर करती है
जी, 2 किलोमीटर तक आपका मधुमक्खियाँ कवर करती है रेंज।
सर्किल में।
कहने का मतलब है कि कम से कम 2 किलोमीटर तक आपकी हरियाली हो तो अच्छा शहद निकल जाएगा।
मोनचर हो, जैसे लीची के बगीचे हैं, बरसीम वगैरह है।
जी जी। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में डाल के मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं।
ये चैम्बर हमारा खाली हो गया। उन छत्तों को हम अभी मशीन द्वारा शहद निकालेंगे और शहद निकालने के बाद उन छत्तों को दोबारा फिर इसी सुपर चैम्बर में यहाँ लगा देंगे और 10 दिन के बाद वो छत्ते हमारे दोबारा से भर देंगी मक्खियाँ।
ओके ओके ओके, रेडी हो जाएंगे।
हमें कोई छत्ता काटना नहीं पड़ता, तोड़ना नहीं पड़ता।
ये देखिए फ्रेंड्स। ओके।
एक बार के बने हुए छत्ते कई सालों तक काम आते हैं। टाइम बर्बाद होता है बार बार छत्ते बनाने में, उत्पादन कम मिलता है।
अगर हम इस तरह के बॉक्सेस में मधुमक्खियां पालें तो हमें छत्तों का कोई नुकसान नहीं करना पड़ेगा और हमें शहद जी
एक बार के बने हुए छत्ते कई सालों तक काम आ जाते हैं।
काम आ जाते हैं। और जो पेड़ों में जो छत्ते लगते हैं उन्हें हमें काट के निकालना पड़ता है, जिसमें काफ़ी नुकसान होता है। और इसमें हमें कोई काटा पीटी नहीं करनी है। इसमें हमें शहद निकाल के वापस फ्रेम इसी प्रकार से वापस डाल देने हैं।
फ्रेंड्स, अभी हम आपको रानी मक्खी नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि अभी
क्योंकि मक्खियाँ अभी डिस्टर्ब हो रखी ना।
ओके ओके। और हमें कैसे पता चलता है कि ये रानी मक्खी हैं और ये वर्कर मक्खियां हैं, कैसे डिफरेंस हम पता लगाएंगे?
रानी मक्खी काली होती है, लंबी होती है, साइज में बड़ी होती है।
अच्छा, साइज़ में बड़ी होती है। ओके
इसलिए कोशिश करता हूँ, देखो एक आध में अगर मिल जाए तो।
ओके, ये देखिए नीचे वाला चैम्बर है।
ब्रूड चैम्बर इसको बोलते
हाँ, तो आप एक बार फ्रेम दिखाएंगे ये कि शहद भरने से पहले ये फ्रेम कैसे दिखते हैं? शहद भरने से पहले फ्रेंड्स ये फ्रेम इस प्रकार दिखते हैं। ये देखिए बिल्कुल फ्लैट है। ये देखिए अभी शहद भरने के बाद ये ऐसे हो जाते हैं। ये देखिए, ये क्या बता रहे हैं आप यहाँ?
हैं। ये रानी कोष्ठ है,
ओके, ये क्वीन शेल बोलते हैं इसे।
इसमें रानी तैयार है, 2-3 दिन में निकल जाएगी बाहर। और ये छोटे रानी कोष्ठ हैं, ये वाले, ये वाले, इनमें अभी लार्वा स्टेज में है रानी।
ओके,
लेकिन हमको एक ही रानी चाहिए एक बॉक्स में, तो ये हमें 2-3 दिन में मिलने वाली है।
वो रानी मक्खी कैसे मिलेगी हमें?
कोष्ठ से स्वयं बाहर आएगी
ओके,
और फिर उसका मीटिंग हो जाएगा एक हफ्ते में, हफ्ते 10 दिन में, फिर वो अपना काम करना प्रारंभ कर देगी। तब तक ये वर्कर ने केवल हनी भर इकट्ठा करना है बस,
तो आपने देख लिया फ्रेंड्स, ये हमने छत्ते निकाल दिए हैं, अब इनसे शहद निकलेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रेम को हल्का हल्का ऊपर से कट लगाया जा रहा है और उस छिला जा रहा है, राइट।
छिला जाए, अनकैपिंग इसको बोलते हैं।
ओके, और उसके बाद इस मशीन में डाला जाएगा फ्रेम। ये आप देख सकते हैं, ये ऊपर की लेयर को निकाला जा रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब चारों फ्रेम हमने डाल दिए हैं। और अब क्या करना है, हमें इस मशीन को रोटेट करना है और शहद छटक के मशीन के तले पे आ जाएगा। ये देखिए इस प्रकार यहाँ देख सकते हैं आपकी फ्रेम खाली हो चुके हैं, शहद निकल के नीचे मशीन में आ चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ जूम करके। अभी इसको छाना जाएगा।
अभी दूसरी साइड घुमाएंगे पहले। अभी छत भी एक ही साइड का निकला।
यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है मशीन में और शहद छटक के बाहर की साइड आता है और मशीन की दीवारों पे लग के नीचे बैठ जाता है। यहाँ पे भी फ्रेंड्स हम सेम प्रोसीजर को दोहराएंगे। सारे फ्रेम्स के ऊपर की कैप निकाल के अगेन मशीन में डालना है, रोटेट करना है, ठीक है। उसी तरह से हमने शहद को निकाल लेना है। अब हम फ्रेंड्स शहद को छान लेंगे, जिसके लिए हमने माकिन का कपड़ा लिया है और उससे ही हमने शहद को छानना है। और फिर उसके बाद किसी कंटेनर में, किसी एयर टाइट कंटेनर में आप रख दीजिए उसको और आपका शहद बिल्कुल रेडी है, pure honey. और शहद के बेनिफिट्स बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितना बेनिफिशियल होता है, कितनी मेडिसिनल वैल्यूज़ इसकी होती हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब एक काम करते हैं, किसी एयर टाइट कंटेनर में इसको डाल लेते हैं और इसको स्टोर कर लेंगे। और ये देखिए काफ़ी दिन तक चल जाता है, काफ़ी महीनों तक चल जाता है और बिल्कुल pure honey है और कितना सुंदर लग रहा है। और फ्रेंड्स इसका कलर, टेस्ट और स्मेल डिपेंड करता है उस समय कौन से फ्लावर्स आपके आसपास लगे हुए थे, आपके घर के आसपास लगे थे। सपोज़ कोई लीची का बागीचा है तो टेस्ट उस हिसाब से आएगा। ये देखिए, तो यहाँ पे करीबन हमारा 5 से 6 किलो शहद बन चुका है। 10 दिन में बन के रेडी हुआ है। 3 बॉक्सेस से हमने ये शहद निकाला है। और अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही हमारा आज का वीडियो था। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।